दोस्तों आप सभी ने उड़ने वाले सांपों के बारे में सुना तो जरूर होगा, लेकिन उन्हें देखा तो नहीं होगा। सो आज की इस वीडियो में आप उड़ने वाले सांपों से जुड़ी सारी जानकारी जान लोगे और अगर आप इस वीडियो को अंत तक देख लोगे तो आपको उड़ने वाले सांपों के बारे में हर चीज पता चल जाएगा। सो यारो वीडियो बहुत ही ज्यादा कमाल की बनी है, तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। सो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे लाल कलर के बटन को दबाकर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Paradise tree snake. सो यारो अगर मैं इस सांप की बात करूँ तो ये सबसे कॉमन flying snake है और अगर हम सांप के बारे में बात करें तो लंबाई में करीबन मैक्सिमम चार फीट का होता है और ऐसे उड़ने वाले सांप मुख्य रूप में पाए जाते हैं Southeast Asia में और इन जगहों में भी इन्हें सूटेबल इन्वायरमेंट चाहिए जैसे कि रेन फॉरेस्ट हो। और ऐसे जगह इन सांपों को इसलिए भी ज़्यादा पसंद आता है क्योंकि यहाँ पर इन्हें आहार मिलता रहता है। सो दोस्तों चलिए देख लेते हैं आखिर ये सांप उड़ते क्यों हैं और इनके उड़ने के पीछे की साइंस क्या है। सो अभी आप स्क्रीन में पैराडाइज ट्री स्नेक को देख सकते हो जो हवा में मानो जैसे उड़ रहा हो। पर अगर हम इस वीडियो को साइंस की नज़र से देखें तो वैज्ञानिकों का यही कहना है कि असल में ये सांप नहीं उड़ता है, बस ये हवा में ग्लाइडिंग करता है। पर इस सांप की चाल ढाल ऐसी कुछ होती है कि लगता है कि ये मानो हवा में उड़ रहा हो। और इस सांप के उड़ने की शुरुआत तब होती है जब मुख्य रूप में ये सांप किसी ऊंचाई वाले जगह में जाकर वहां पर अपनी बॉडी को एक सही आकार देके जो स्प्रिंग जैसा होता है अपने आप को हवा में लॉन्च करता है, जैसे मानो कोई एरोप्लेन हो। और दोस्तों अगर आप इस सांप को उड़ते हुए ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये सांप हवा में एस शेप का पैटर्न बनाता है और अपने बॉडी के निचले सतह को जितना हो सके फैला लेता है कि इस सांप को जितना हो सके हवा में उड़ने का मौका मिले और इसकी बॉडी भी एरोडायनेमिक बन जाती है, जिस कारण हवा को काटते हुए ये एक पेड़ से दूसरे पेड़ चला जाता है। सो यारो अभी तक तो आपने बहुत कुछ जान लिया होगा इस सांप के बारे में, तो चलिए जानते हैं आखिर ये ऐसे उड़कर करता क्या है। और वीडियो को बनाने में काफी मेहनत लगी है तो एक लाइक जरूर दे देना वीडियो को। सो यारो आप इस छिपकली को देख सकते हो जो असल में इस सांप का शिकार है और इस छिपकली ने जैसे ही सांप को देखा तो एक पेड़ से दूसरे पर भाग गया। हालांकि इस सांप ने भी एकदम मन बना लिया है कि इसी छिपकली को खाएगा, जिसके कारण उसका पीछा करने लगा। हालांकि इनका flying attack hundred percent accurate नहीं होता और जैसा कि अभी आप देख सकते हो ये लिजर्ड बच गया इस सांप से। हालांकि इस सांप ने अपना इरादा नहीं बदला है, ये गिरगिटी का अभी भी पीछा कर रहा है। और इन सांपों की एक खास बात यही है कि ये पेड़ों में बहुत ही जल्दी चढ़ जाते हैं। पर डरिएगा मत, अगर ये सांप आपको काट भी ले तो आपको कुछ होगा नहीं क्योंकि ये नॉन वेनमस होते हैं। सो अभी आप इस सांप को देख सकते हो वापस से इस गिरगिट का पीछा कर रहा है। सो वापस से इस फ्लाइंग लिजर्ड ने एक पेड़ से दूसरे पेड़ के लिए छलांग मारी और ये गिरगिट तो सही सलामत जाके पेड़ पर चिपक भी गया। और दूसरी ओर अगर हम शिकारी की बात करें तो वो अंदाजा ले रहा है और आखिरकार इतनी मेहनत करने के बाद इस सांप को अपनी सफलता मिली जाती है। और वैसे अगर हम वैज्ञानिकों की बात माने वो आज तक समझ नहीं पाए कि आखिर ये सांप उड़ते क्यों है। हालांकि पीछे इसके कुछ कारण है, जैसे कि ये सांप अपने किसी प्रेडिटर से बचने के लिए ऐसा करता है या फिर अपना खाना को खोजने के लिए। सो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको बहुत कुछ जानकारी दिया होगा उड़ने वाले सांपों के बारे में और ऐसी और वीडियो चाहते हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो और जाते जाते इस वीडियो को एक लाइक जरूर देना। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।